Chapter 3 integers worksheet 7 करेंगे हम। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है put the appropriate sign in the quotient. हमने साइन लगाना है कि प्लस का आएगा कि माइनस का आएगा। माइनस नाइन को थ्री से डिवाइड करना है तो देखो नाइन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री आंसर आएगा। अब ये बताना है हमने प्लस का आएगा या माइनस का आएगा। इससे पहले मैं आपको थोड़े से इसके रूल बता देता हूँ कि जब हम डिवाइड करते हैं तो क्या होता है, ठीक है। आप ये याद रख लो, जैसे प्लस वाले को जब प्लस वाले से डिवाइड करेंगे थ्री थ्री जा नाइन, थ्री आएगा तो आंसर भी किस में आएगा, प्लस में ही आएगा। पहला केस ये हो गया। दूसरा केस, एक प्लस वाला ले लेते हैं और एक माइनस वाला। ये प्लस का ले लिया नाइन और ये ले लिया माइनस का। नाइन को माइनस थ्री से डिवाइड किया तो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री आएगा और प्लस और जब माइनस आए तो आंसर क्या आएगा, माइनस आएगा। जो मल्टीप्लाई के रूल होते हैं वही डिवाइड के भी रूल होते हैं। और थर्ड केस है, अगर दोनों ही माइनस के हो जाए, माइनस माइनस नाइन को माइनस थ्री से डिवाइड करना हो तो दोनों माइनस के आ जाए तो माइनस से माइनस हो जाएगा कैंसिल, थ्री थ्री जा नाइन प्लस का थ्री आ जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब ये है आपने क्या याद रखना है, आपने सिर्फ एक बात याद रखनी है, जब अलग अलग साइन हो तो आंसर आता है माइनस में। जब अलग अलग साइन हो, एक प्लस का आ जाए और एक आ जाए माइनस का, या फिर ऐसे हो, ठीक है, जब अलग अलग साइन हो, एक प्लस का एक माइनस का, एक प्लस का एक माइनस का, जब ऐसे डिवाइड हो रही हो तो आंसर हमेशा माइनस में आएगा और बाकी सारे जितने भी केस होंगे आंसर क्या आएगा, प्लस में आएगा। बस आप सिर्फ ये याद रख लो कि जब अलग अलग साइन होते हैं, डिफरेंट साइन होते हैं, जब एक प्लस का माइनस से डिवाइड करेंगे, प्लस को माइनस से डिवाइड करेंगे तो हमेशा आंसर क्या आएगा, माइनस आएगा। या फिर आप ऐसे कर लो, माइनस को जब प्लस वाले से डिवाइड करेंगे तो आंसर हमेशा माइनस आएगा और बाकी जितने भी केस होंगे उसका आंसर क्या आएगा, प्लस में ही आएगा, ठीक है। बस आपने ये बात याद रखनी है, जब डिफरेंट साइन हो तो आंसर हमेशा माइनस में आता है डिवाइड करते समय, और बाकी सारे केस जितने भी हैं वो आंसर किस में आएगा, प्लस में आएगा, ठीक है। अब देखो नाइन को माइनस नाइन को थ्री से डिवाइड करनी है, माइनस नाइन को डिवाइड करनी है प्लस के थ्री से, तो पहले तो सिंपल डिवाइड कर दो, नाइन को थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, हमारे पास आंसर आया थ्री। अब प्लस का आएगा कि माइनस का आएगा, देखो ऊपर माइनस का है नीचे प्लस का, डिफरेंट साइन है तो आंसर हमेशा किसमें आएगा, माइनस में आएगा, तो माइनस का थ्री हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। अगला क्या है भाई, माइनस थर्टी को माइनस टेन से डिवाइड करना है तो थर्टी को टेन से डिवाइड कर दो आप, थर्टी को टेन से डिवाइड करो पहले, अभी साइन रहने दो, टेन थ्री जा थर्टी, थ्री आ गया हमारा आंसर, ठीक है। अब थ्री किस चीज़ का आएगा, प्लस का आएगा कि माइनस का आएगा, देखो ये माइनस और ये भी माइनस, माइनस से हो जाएगा माइनस कैंसिल, तो क्या आ जाएगा, प्लस का थ्री आ जाएगा, ठीक है।
ऐसे ही ये प्लस का है, ये माइनस का है, सिक्सटीन को फोर से फोर फोर जा सिक्सटीन, तो किस चीज़ का आंसर आएगा? क्योंकि डिफरेंट साइन है, एक प्लस का एक माइनस का है, तो आंसर हमेशा माइनस में आएगा। अब एक माइनस का है एक प्लस का है, डिवाइड हो रहा है तो आंसर किसमें आएगा? माइनस में आएगा। अगर डिफरेंट साइन हो तो आंसर माइनस में आता है, और बाकी जितने भी केस बनेंगे वो आंसर क्या आएगा? प्लस आएगा। अब माइनस नाइन्टी नाइन है और माइनस है, माइनस से हो जाएगा माइनस कैंसिल, आंसर आएगा प्लस में। और ये भी दोनों माइनस है, माइनस से माइनस हो जाएगा कैंसिल, आंसर आएगा प्लस में। ठीक है, वन जीरो फाइव को जब सेवन से डिवाइड करेंगे आंसर आएगा फिफ्टीन, किस चीज़ का आएगा? हमारे पास आएगा प्लस का, क्योंकि माइनस से माइनस हो गया कैंसिल। अब ये प्लस का है, ये माइनस का है, हंड्रेड क्या है माइनस का है, और प्लस अलग अलग साइन आ गए, डिफरेंट साइन आ गए, तो आंसर हमेशा किसमें आता है? माइनस में। प्लस का ट्वेंटी फाइव है, माइनस का ट्वेंटी फाइव है, डिफरेंट साइन है, तो आंसर किसमें आएगा? हमेशा माइनस में। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, बिल्कुल इजी था ये तो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट में क्या है, find the quotient of the following. Quotient बताना है, माइनस थर्टी सिक्स को नाइन से डिवाइड करना है। पहले आप प्लस माइनस को भूल जाओ, थर्टी सिक्स को सिर्फ नाइन से डिवाइड कर दो आप, थर्टी सिक्स को नाइन से डिवाइड कर दो, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, आंसर आ गया फोर, आंसर आ गया फोर, आंसर आ गया हमारे पास फोर। फोर किस चीज़ का आएगा, प्लस का आएगा कि माइनस का आएगा? आप देखेंगे साइन, एक प्ल, एक प्लस का है एक माइनस का है, और डिफरेंट साइन है। जब डिफरेंट साइन होते हैं तो आंसर हमेशा किस में आता है, माइनस में, तो हमारा आंसर आ गया माइनस फोर। ठीक है, ऐसी अब वन ट्वेंटी फाइव को माइनस फाइव से डिवाइड करना है। पहले वन ट्वेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड कर दो सिंपल, तो फाइव टू जा टेन, बच गया टू, ऊपर से फाइव उतार लिया, ट्वेंटी फाइव बन गए, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, हमारे पास आंसर आया ट्वेंटी फाइव, हमारे पास आंसर आया ट्वेंटी फाइव आया। डिवाइड करने वन ट्वेंटी फाइव को जब फाइव से डिवाइड किया तो हमारे पास आया ट्वेंटी फाइव। अब प्लस का आएगा कि माइनस का, ये देखना है हमने। देखो डिफरेंट साइन है, ये प्लस का है, ये माइनस का है, जब डिफरेंट साइन हो तो हमेशा आंसर किस में आता है, माइनस में। ठीक है, अब ऐसी अगला है फाइव थ्री सेवन फाइव को डिवाइड करना है माइनस ट्वेंटी फाइव से, ये भी माइनस का है और ये भी माइनस का है, माइनस से माइनस हो जाएगा कैंसिल, आंसर आएगा प्लस में। ठीक है, जब फाइव थ्री सेवन फाइव को डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव से तो हमारे पास आएगा टू फिफ्टीन। क्या आएगा, टू फिफ्टीन। किस में आएगा आंसर, प्लस में आएगा, क्योंकि माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएंगे। ठीक है, जब डिवाइड करते हैं तो माइनस और माइनस कैंसिल हो जाते हैं। ठीक है, तो टू फिफ्टीन हमारे पास क्या आ गया, आंसर आ गया। डिवाइड करनी आपको आती है, ऐसे डिवाइड आप कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में है थ्री सेवेंटी फोर को माइनस सेवनटीन से डिवाइड करना है। पहले थ्री सेवेंटी फोर को सिर्फ सेवनटीन से डिवाइड करो, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, ये थ्री बच गया, ऊपर से फोर उतार लिया हमने, थर्टी फोर बन गया, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, हमारे पास आ गया ट्वेंटी टू।
ट्वेंटी टू आया। अब प्लस का आएगा कि माइनस का, ये देखना है हमने, एक प्लस का है एक माइनस का है। जब डिफरेंट साइन हो तो हमेशा आंसर किस में आता है, माइनस में आता है। प्लस और माइनस की डिवाइड क्या होती है, माइनस होती है। अब one minus one zero eight को किससे डिवाइड, किससे डिवाइड करना है, ट्वेल्व से डिवाइड करना है। ट्वेल्व नाइन जा वन जीरो एट, हमारे पास आंसर आ गया नाइन। अब ये प्लस का आएगा कि माइनस का आएगा, आप कहोगे कि ये माइनस का आएगा क्योंकि डिफरेंट साइन है, तो आंसर आ जाएगा माइनस नाइन। अब ज़ीरो को जब डिवाइड करते हैं, जीरो को जब किसी नंबर से डिवाइड करते हैं तो आंसर हमेशा क्या आता है, ज़ीरो आता है। ये तो आपको पता होगा। किसी भी नंबर को, जीरो को जब किसी भी नंबर से डिवाइड करते हैं तो हमेशा आंसर किस में आता है, ज़ीरो ही आता है। ठीक है, अब माइनस थ्री थाउजेंड को हंड्रेड से डिवाइड करना है। माइनस थ्री थाउजेंड को, यानी कि थ्री थाउजेंड को पहले आप हंड्रेड से डिवाइड करो, हंड्रेड थ्री जा थ्री हंड्रेड, ज़ीरो ना जाने की ज़ीरो। ठीक है, ज़ीरो भी आ गई, हमारे पास आ गया थर्टी आंसर। ठीक है, अब प्लस का आएगा कि माइनस का आएगा, हम कहेंगे कि माइनस का आएगा क्योंकि डिफरेंट साइन है, प्लस और माइनस की डिवाइड हमेशा क्या होती है, माइनस होती है। अब देखो इसमें अगले में क्या है, ये भी माइनस का है, ये भी माइनस है, minus one forty four minus का ट्वेल्व। जब वन फोर्टी फोर को ट्वेल्व से डिवाइड करो, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ये टू बच गया, ऊपर से फोर उतार लिया, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, हमारे पास आ गया आंसर ट्वेल्व। अब प्लस का आएगा, प्लस का आएगा या माइनस का आएगा, आप कहोगे माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, आंसर आ जाएगा प्लस का ट्वेल्व। ठीक है, नेक्स्ट में फोर्टी एट को माइनस सिक्सटीन से डिवाइड करना है, कर दो आप डिवाइड। फोर्टी एट को सिक्सटीन से, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, हमारे पास आया आंसर थ्री। प्लस का आएगा कि माइनस का आएगा, फोर्टी एट को जब माइनस से डिवाइड किया हमने, प्लस और माइनस की डिवाइड हमेशा क्या होती है, माइनस होती है। माइनस। अब इसका जे पार्ट देखो, माइनस वन थ्री थ्री वन को डिवाइड करना है माइनस इलेवन से, दोनों माइनस के हैं तो पहले वन थ्री थ्री वन को इलेवन से डिवाइड करेंगे, इलेवन वन जा इलेवन, फिर इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, वन बचा, वन उतारा, इलेवन वन जा इलेवन, हमारे पास आ गया one twenty one. One twenty one plus का आएगा कि माइनस का आएगा, आप कहोगे कि दोनों माइनस का है, माइनस से माइनस हो जाएगा कैंसिल, आंसर आ जाएगा प्लस वन ट्वेंटी वन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है filling the following blanks. Filling the blanks है कैसे करना है, देखो माइनस नाइन्टी थ्री को किससे डिवाइड करें कि माइनस नाइन्टी थ्री ही आ जाए। ठीक है, तो वो नंबर क्या होता है, मान लो कोई भी नंबर है उसको डिवाइड करें और वही नंबर हमें मिल जाए तो वो नंबर क्या होता है, वन। वन को किसी नंबर से डिवाइड करेंगे तो हमें आंसर वही मिल जाएगा, तो वन से डिवाइड कर दिया तो minus one minus ninety three ही हमारा आंसर आ जाएगा। अब सेवनटीन को, चलो ये तो कर ही दिया मैंने, सेवनटीन को माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस सेवनटीन आ जाएगा। ठीक है, हमें क्या चाहिए था आंसर, माइनस सेवनटीन, किससे डिवाइड करें, माइनस वन से डिवाइड करें तो माइनस सेवनटीन आ जाएगा। अगले अब इसको किससे डिवाइड करें, ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा कि आंसर क्या आ जाए, ज़ीरो आ जाए, तो यहाँ पे क्या आएगा, ज़ीरो। जब ज़ीरो को किसी नंबर से डिवाइड करते हैं तो आंसर क्या आता है, ज़ीरो ही आता है, चाहे यहाँ पे कुछ भी हो। ठीक है, ज़ीरो के नीचे चाहे कुछ भी हो, आंसर क्या आएगा, ज़ीरो ही आएगा। अब यहाँ पे क्या पुट करें हम कि हमारे पास माइनस फोर्टी टू आ जाए। ठीक है, जब वन को किसी नंबर से डिवाइड करते हैं तो वही आंसर आ जाता है, यानी कि यहाँ पे हमें क्या रखना पड़ेगा, फोर्टी टू रखना पड़ेगा। और आंसर हमें क्या चाहिए, माइनस फोर्टी टू है, तो यहाँ पे क्या रख दो, माइनस का फोर्टी टू, क्योंकि प्लस और माइनस की डिवाइड क्या होती है, माइनस फोर्टी टू होती है। नेक्स्ट में सिक्सटी माइनस सिक्सटी फाइव को किससे डिवाइड करें कि वन आ जाए, तो सिक्सटी फाइव को अगर सिक्सटी फाइव से डिवाइड करेंगे तभी तो वन आएगा, और हमें चाहिए प्लस का, हमें चाहिए प्लस का वन, क्योंकि मान यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे भी क्या लगा दो, माइनस सिक्सटी फाइव लगा दो, क्योंकि माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास आंसर आ जाएगा प्लस वन। बिल्कुल इजी क्वेश्चन था ये तो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।